Good morning student, welcome to S T C for you. आज के इस वीडियो में हम हिंदी व्याकरण के समास टॉपिक के बारे में जानेंगे। समास हिंदी व्याकरण का ऐसा टॉपिक है जो कक्षा छः से बारह तक बहुत उपयोगी है तथा आगे भी कोई कंपटीशन एग्जाम्स में इसके बारे में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो को ध्यान से देखें और समझें और इसे सब्सक्राइब करें। तो हम सबसे पहले देखते हैं समास का अर्थ क्या होता है। समास शब्द का अर्थ संक्षिप्त होता है। यह दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से बनता है। समास करते समय दोनों पदों के बीच में विभक्ति चिन्ह हटा देते हैं। विभक्ति रहित शब्दों को मिला देने से जो एक शब्द बनता है उसे समस्त पद या सामासिक शब्द कहते हैं। अब हम उदाहरण से देखेंगे कि इसे समास किस तरह बनाया जाता है। उदाहरण दे रखा है जैसे रसोई के लिए घर। इस पद समूह से विभक्ति चिन्ह के लिए हटा देने के उपरांत दो शब्द बनते हैं। पहला शब्द बनता है रसोई तथा दूसरा शब्द बनता है घर। इन दोनों शब्दों को पास पास कर देने से एक शब्द बनता है रसोई घर। यही समस्त पद या सामासिक पद होते हैं। इसका मतलब अपन ये समझ सकते हैं कि समास जो है वो दो शब्दों से मिलकर बना होता है। इसके बीच में विभक्ति चिन्ह दिए हुए होते हैं। जब अपन इसका विग्रह करते हैं, उस विभक्ति चिन्ह को हटा देते हैं तो वो समस्त पद या सामासिक पद बन जाते हैं। आगे हम देखेंगे कि समास की परिभाषा क्या होती है। समास की परिभाषा दे रखी है, विभक्ति विहीन दो या दो से अधिक शब्दों के सार्थक योग को समास कहते हैं। आगे समास के दो उदाहरण दे रखे हैं। पहला दे रखा है गुरु दक्षिणा। इसका विग्रह करेंगे हम लोग तो ये बन जाएगा गुरु के लिए दक्षिणा। इस पूरे वाक्य में के लिए शब्द जो है वो विभक्ति चिन्ह है। अगर अपन यहाँ से के लिए हटा देंगे तो यहाँ बच जाता है गुरु दक्षिणा। दूसरा उदाहरण दे रखा है पाठशाला। इसका विग्रह करने पे ये बनता है पाठ के लिए शाला। इसमें भी के लिए शब्द विभक्ति चिन्ह है। अगर विभक्ति चिन्ह को हटा दिया जाए तो यहाँ पर पाठशाला बन जाता है। समास के छह भेद होते हैं। पहला होता है अव्ययीभाव समास, दूसरा होता है तत्पुरुष समास, तीसरा होता है कर्मधारय समास, चौथा होता है द्विगु समास, पांचवा है द्वंद्व समास, छठा है बहुव्रीहि समास। तो हम एक एक करके इन सभी समास के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम जानते हैं बहु अव्ययीभाव समास किसे कहते हैं।
अव्ययीभाव समास की यहाँ परिभाषा दे रखी है। जिस समस्त पद का पहला पद अवयवी हो तथा समस्त पद अवयव बन जाए, उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं। अब यहाँ पर समस्त पद जो दे रखा है उसके बारे में अपन ने पहले ही पढ़ लिया था कि समस्त पद किसे कहा जाता है। तो अब हम यहाँ पर उदाहरण देखेंगे। यहाँ पहले दे रखा है समस्त पद यथाशक्ति। अब अपन यथाशक्ति शब्द का अगर विग्रह करते हैं तो वो बनता है शक्ति के अनुसार। यहाँ पर के शब्द जो है वो विभक्ति चिन्ह है। आगे हम देखेंगे प्रतिदिन। विग्रह करने पे ये बन जाता है दिन दिन, क्योंकि प्रति का अर्थ होता है प्रत्येक, प्रत्येक दिन होता है, तो यहाँ पे बन गया विग्रह करने पर दिन दिन। आगे उदाहरण दे रखा है यथाकर्म, कर्म के अनुसार, तो यहाँ पे जो के शब्द है वो विभक्ति चिन्ह है। तो हम आगे देखेंगे दूसरा समास जो दे रखा है वो है तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास की अपन परिभाषा देखते हैं। जिस समास में द्वितीय पद प्रधान होता है उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। इसमें कर्म से लेकर अधिकरण कारक तक की विभक्तियों का लोप होता है। इस आधार पर इसके अग्रलिखित उपभेद होते हैं। अर्थात तत्पुरुष जो समास होता है उसे छह भागों में बांटा गया है, जो इसके उपभेद होते हैं, और इन्हीं उपभेद से अपन तत्पुरुष समास को समझ सकते हैं। एग्जाम्स में सबसे ज़्यादा प्रश्न जो होते हैं वो तत्पुरुष समास से ही पूछे जाते हैं। तो आप अपने इस समास को ध्यान से समझेंगे। इसका पहला जो उपभेद है वो है कर्म तत्पुरुष। इसकी डेफिनेशन आपको दे रखी है, कारक चिन्ह को हटा दिया जाता है। इनको समझने के लिए यहाँ पर विभक्ति चिन्ह दे रखी है सभी के अंदर, उन विभक्ति चिन्हों से इनको आसानी से समझा जा सकता है। पहले अपन को यहाँ पर समस्त पद दे रखा है उदाहरण में, स्वर्ग प्राप्त, विग्रह करने पे ये बन जाता है स्वर्ग को प्राप्त। अब यहाँ पर जो को शब्द है वो विभक्ति चिन्ह है, अगर अपन विभक्ति चिन्ह को हटा देंगे तो ये बन जाएगा स्वर्ग प्राप्त। दूसरा उदाहरण दे रखा है गगनचुंबी, गगन को चूमने वाला। यहाँ पर को शब्द विभक्ति चिन्ह है, अगर अपन को शब्द को हटा देते हैं तो यहाँ बन जाता है गगनचुंबी। तीसरा दे रखा है जेब कतरा, जेब को कतरने वाला। यहाँ पर भी को शब्द जो है वो विभक्ति चिन्ह है। यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात यही है कि इनके जो विभक्ति चिन्ह है किसको हटाना है इसी को याद रखना होता है। अगर ये याद रख लेते हैं तो अपन आसानी से ये जान सकते हैं कि किस समास का प्रयोग किया जा रहा है। आगे हम देखेंगे दूसरा, दूसरा उपभेद है करण तत्पुरुष। कारक चिन्ह से के द्वारा हटा दिया जाता है। यहाँ पर दो का विभक्ति चिन्हों का प्रयोग किया गया है। पहला विभक्ति चिन्ह है से और दूसरा विभक्ति चिन्ह है के द्वारा। अगर अपन समस्त पद देखेंगे उदाहरण में तो अपन पहला देखेंगे शोकाकुल। अब इसका विग्रह करेंगे तो बन जाएगा शोक से आकुल। पहला विभक्ति चिन्ह अपन को यही दे रखा है उदाहरण में से। अगर अपन शोक से आकुल शब्द के अंदर से शब्द को हटा देंगे तो यहाँ बन जाएगा शोकाकुल।
दूसरा देखना दे रखा है मन चाहा। इसमें विभक्ति चिन्ह से का प्रयोग हो रहा है तो मन चाह का विग्रह करने पे बन जाता है मन से चाहा। तीसरा दे रखा है अकाल पीड़ित। अपन ने ऊपर देखा यहाँ पर दो विभक्ति चिन्ह दे रखा था, दूसरा है के द्वारा, तो यहाँ पर अपन देखेंगे अकाल से पीड़ित, तो यहाँ पर आ रखा है अकाल, अगर इसका विग्रह करते हैं तो यहाँ बन जाता है अकाल से पीड़ित, तो यहाँ विभक्ति चिन्ह से है, अगर से को हटा देंगे तो शब्द बन जाता है अकाल पीड़ित। आगे हम तीसरा उपभेद देखेंगे, वो है संप्रदान तत्पुरुष। कारक चिन्ह के लिए हटा दिया जाता है। अब अपन यहाँ पर इसका उदाहरण देखेंगे। पहला उदाहरण दे रखा है समस्त पद में, पहला है हथकड़ी। अगर इसका विग्रह करते हैं तो बन जाता है हाथ के लिए कड़ी। यहाँ पे के लिए शब्द जो है वो विभक्ति चिन्ह है, अगर विभक्ति चिन्ह के लिए हटा दिया जाता है तो यहाँ रह जाता है हथकड़ी। दूसरा दे रखा है विद्यालय, विद्या के लिए आलय। यहाँ पे के लिए शब्द विभक्ति चिन्ह है, के लिए को हटा देंगे तो बन जाएगा विद्यालय। और तीसरा दे रखा है यज्ञ वेदी, यज्ञ के लिए वेदी। आगे हम देखेंगे चौथा उपभेद अपादान तत्पुरुष। अपादान तत्पुरुष में हम देखेंगे कारक चिन्ह से अलग होने के अर्थ में हटा दिया जाता है। तो उदाहरण में हम देखेंगे पहला शब्द गुणहीन, विग्रह करने पे शब्द बन जाता है गुण से हीन। दूसरा दे रखा है पथ भ्रष्ट, पथ से भ्रष्ट। यहाँ पे जो श शब्द आ रहा है ये है विभक्ति चिन्ह, इन विभक्ति चिन्हों से हटा देंगे, इसका विग्रह कर देंगे तो ये शब्द बन जाएंगे पथ भ्रष्ट गुणहीन। और तीसरा उदाहरण अपन को दे रखा है धर्म विमुख, धर्म से विमुख। यहाँ भी शे शब्द जो है विभक्ति चिन्ह है, शे शब्द को हटा देने पे यहाँ बन जाएगा धर्म से विमुख, यानी कि धर्म विमुख। पांचवा उपभेद अपन को दे रखा है संबंध तत्पुरुष। कारक चिन्ह का, के, की हटा दिए जाते हैं। अब यहाँ पर अपन को विभक्ति चिन्ह तीन दे रखे हैं, पहला दे रखा है का, दूसरा है के, तीसरा है की। इन तीनों में से अगर कोई भी आपको शब्द में नजर आता है तो आप आसानी से समझ जाओगे कि यहाँ पर संबंध तत्पुरुष का प्रयोग किया जा रहा है। अब अपन को पहला शब्द दे रखा है नगर सेठ, तो इसका विग्रह करने पे बन जाएगा नगर का सेठ। अगर यहाँ पर का शब्द है वो है विभक्ति चिन्ह, इस का शब्द को हटा देने से बन जाता है नगर सेठ। दूसरा उदाहरण अपन को दे रखा है राष्ट्रपति, राष्ट्र का पति। तीसरा है कन्यादान, कन्या का दान। तो यहाँ पर जो का शब्द है उसी का उदाहरण अपन ने लिया है, केवल के और के का उदाहरण नहीं लिया हुआ है। तो का शब्द जो है वो है विभक्ति चिन्ह। अगर अपन का शब्द को हटा देंगे तो यहाँ पर बन जाता है नगर सेठ, राष्ट्रपति और कन्यादान। अब अपन छठा उदाहरण उपभेद देखेंगे तो छठा उपभेद है अधिकरण तत्पुरुष। कारक चिन्ह में पर हटा दिए जाते हैं। यहाँ पर भी अपन दो विभक्ति चिन्ह का प्रयोग करेंगे, पहला है में और दूसरा है पर। अगर अपन समस्त पद में देखें उदाहरण में तो पहला शब्द है नरोत्तम, विग्रह करने पे बन जाता है नरों में उत्तम। तो यहाँ पर में शब्द जो है वो है विभक्ति चिन्ह, इसको हटा देने से यहाँ नरों में उत्तम का बन जाएगा नरोत्तम। दूसरा उदाहरण अपन को दे रखा है गृह प्रवेश, गृह में प्रवेश, तो यहाँ पर भी में शब्द जो है वो विभक्ति चिन्ह दे रखा है। और दूसरा जो, तीसरा जो उदाहरण अपन को दे रखा है वहाँ पर अपन ने पर का उपयोग किया है, तो यहाँ अपन को समस्त पद दे रखा है घुड़सवार, तो इसका विग्रह करने पे बन जाता है घोड़े पर सवार। तो यहाँ पर जो में और पर शब्द है वो विभक्ति चिन्ह है। अगर इन विभक्ति चिन्हों का विग्रह कर देते हैं, हटा देते हैं, तो यहाँ पर शब्द बन जाते हैं नरोत्तम गृह प्रवेश घुड़सवार। आगे हम देखेंगे तीसरा भेद। तीसरा भेद यहाँ पर दे रखा है कर्मधारय समास। जिस समास में विशेषण विशेष्य या उपमान में उप का संबंध रहता है उसे कर्मधारय समास कहते हैं। अब कर्मधारय समास का उदाहरण नीचे दे रखा है। यहाँ समस्त पद अपन को दे रखा है नील गाय। अब इसका विग्रह करते हैं अगर, तो यहाँ पर विग्रह करने पे शब्द बन जाता है नीली है जो गाय। अपन कर्मधारय समास को विभक्ति चिन्ह से ही पहचान सकते हैं। यहाँ पर जो है जो गाय दे रखा है वो इसका विभक्ति चिन्ह है। जब अपन समस्त पद का विग्रह करते हैं तो नील गाय का अगर अपन विग्रह करेंगे तो यहाँ बन जाता है नीली है जो गाय। दूसरा दे रखा है पीताम्बर, पित है जो अंबर। यहाँ पे है जो शब्द जो है वो विभक्ति चिन्ह है। अगर अपन इन दोनों शब्द को हटा देते हैं विग्रह करते समय तो यहाँ पर समस्त पद अपने पास रह जाता है नील गाय और पीताम्बर। तीसरा उदाहरण अपन को दे रखा है चंद्रमुखी, चंद्रमा के सम्मान मुख। यहाँ पर के शब्द जो है वो विभक्ति चिन्ह है। अगर अपन के शब्द को हटा देते हैं और इस सारे शब्द का अर्थ निकालते हैं तो यहाँ बन जाता है चंद्रमुखी। तो अगर अपन कर्मधारी समास को एक शब्द से पहचानना चाहते हैं तो वो है इसका विग्रह करने पर है जो शब्द आ रहे हैं उसके द्वारा हम इसको पहचान सकते हैं। आगे हम देखेंगे चौथा चौथा समास का भेद है द्विगु समास। जिस समास का पहला पद संख्यावाचक हो तथा समस्त पद किसी समूह का बोध कराए उसे द्विगु समास कहते हैं। यानी संख्यावाचक यानी होता है कि एक दो तीन गिनती का अर्थ निकल रहा हो और समस्त पद किसी समूह का बोध करवाए, यानी कि यहाँ पर किसी एकत्रित चीज की बात हो रही हो, किसी समूह की बात हो रही हो। तो अपन उदाहरण से इसको समझ सकते हैं। यहाँ इसका उदाहरण दे रखा है, समस्त पद दे रखा है नवरत्न। तो नवरत्न शब्द के अंदर पहला जो नव है यानी कि नो, यहाँ पर संख्यावाचक शब्द का प्रयोग हो रहा है, तो इसका विग्रह करने पे बन जाएगा नवरत्नों का समूह है, यानी कि नौ रत्नों का समूह है। दूसरा दे रखा है दोपहर। दो शब्द क्या है, संख्यावाचक शब्द है और इसमें समूह का बोध भी हो रहा है साथ ही में। तो दोपहर शब्द का अगर विग्रह करते हैं तो बन जाता है दो पहरों का समूह है। तीसरा दे रखा है चौराहा। चौराहा के अंदर भी संख्यावाचक शब्द का बोध हो रहा है क्योंकि यहाँ पे चौराहा शब्द जो है चार से लिया गया है और साथ ही इसके अंदर समूह का बोध भी हो रहा है। चौराहा शब्द का विग्रह करेंगे तो बन जाएगा चार राहों का समूह है।
तो अगर अपन समस्त पद को देखते हैं और उनका विग्रह करते हैं तो हम आसानी से जान सकेंगे कि द्विगु समास जो होता है उसका प्रयोग कैसे किया जाता है। अपन पांचवें समास के बारे में यहाँ बात कर रहे हैं तो वो है द्वंद्व समास। इसकी परिभाषा हम देखेंगे, जिस समास के दोनों पद प्रधान होते हैं उसे द्वंद्व समास कहते हैं। इसका विग्रह करने पर और तथा या आदि शब्द जुड़े होते हैं। और और आदि शब्द यहाँ पर वही है जो अपन ऊपर पढ़ते आ रहे हैं, यानी कि ये दोनों विभक्ति चिन्ह है जो दोनों शब्दों को जोड़ते हैं। उदाहरण में हम देखेंगे समस्त पद अपन को दे रखा है दिन रात, अगर इसका विग्रह करते हैं तो बन जाता है दिन और रात। यहाँ पर जो और शब्द है जो दिन और रात को जोड़ रहा है वो और शब्द यहाँ पर विभक्ति चिन्ह है। अगर अपन इस विभक्ति चिन्ह को हटा देंगे तो यहाँ पर समस्त पद बन जाता है दिन रात। दूसरा उदाहरण अपन को दे रखा है देश विदेश। यहाँ पर देश और विदेश अगर विग्रह करते हैं तो शब्द बन जाता है देश और विदेश। तो यहाँ पर और शब्द जो है वो विभक्ति चिन्ह है। अगर इस और शब्द को या या शब्द को हटा देते हैं तो यहाँ पर समस्त पद जो है वो दिन रात देश विदेश दाल रोटी यह रह जाते हैं। आगे अपन छठा समास का भेद देखेंगे, बहुव्रीहि समास। इसकी परिभाषा अपन को दे रखी है, जिस समास में कोई पद प्रधान नहीं होता है तथा जिसका समस्त पद किसी अन्य पद के विशेषण का कार्य करता है उसे बहुव्रीहि समास कहते हैं। इस समास को भी अपन उदाहरण के माध्यम से समझेंगे तो इसका समस्त पद दे रखा है अपन को नीलकंठ। नीलकंठ शब्द का विग्रह करने पर बन जाता है नीला है कंठ जिसका, अर्थात शिव। दूसरा दे रखा है दशानंद, दस है आनंद जिसके, अर्थात रावण, यानी कि दस जिसके सिर है उसे किसे कहा जाता है, रावण को। और लास्ट दे रखा है यहाँ पर उदाहरण पवन पुत्र, पवन है, पवन का पुत्र है जो, अर्थात हनुमान। जब अपन पवन पुत्र शब्द बोलते हैं, दशानंद शब्द बोलते हैं, नीलकंठ शब्द बोलते हैं तो अपन इसका विग्रह करके नहीं बोलते हैं, सीधा अपन समस्त पद ही बोलते हैं। लेकिन अगर अपन इसका विग्रह करते हैं तो इनका अर्थ अलग निकलता है। इस तरह से हम इस समास में ये समझ सकते हैं कि किसी भी शब्द का विग्रह का अर्थ अलग निकलता है। इस वीडियो में हमने समास के बारे में जो कुछ पढ़ा वो ध्यान से समझें।